जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, career की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम आचार्य पंडित श्री वैभवनाथ शर्मा जी। काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और वास्तु शास्त्री आचार्य पंडित श्री वैभवनाथ शर्मा जी के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें nine eight one eight three double zero one four six, double nine nine zero seven two four one three one या फिर ईमेल करें sharma.vaibhav@gmail.com पर।
नमस्कार, मैं हूं वैभवनाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभव वन। मित्रों, पिछले कुछ दिनों से लगातार मैं आपको ऐसे वीडियोस उपलब्ध करा रहा हूं जिनको प्रयोग में ला करके आप अपने जीवन को सफल और सुखी बना सकते हैं और आने वाले वर्ष 2017 को, नए साल को आप अपने जीवन में खुशियों का साल, एक मेमोरेबल ईयर बना सकते हैं छोटे-छोटे उपाय करके। तो इसी क्रम में आज मैं आपको बताने जा रहा हूं वर्ष 2017 को सफल और सुखी बनाने के लिए आपकी राशि अनुसार कुछ लाभकारी उपाय बताने जा रहा हूं, जिनको प्रयोग में लेकर के आप अपने जीवन में दुर्भाग्य से मुक्ति पा सकते हैं और आने वाले साल 2017 को सफल और सुखी बना सकते हैं। <clears throat> मित्रों, अच्छा और बुरा समय हर किसी व्यक्ति के जीवन में आता है। गनीमत बस इतनी सी होती है कि अपनी जरा सी सूझबूझ और समझदारी से हम आने वाले बुरे समय को पहले ही भांप लेते हैं और उसके लिए कुछ उपाय करके उस बुरी स्थिति को भी टाल लेते हैं। अच्छा समय किसी को खलता नहीं है, लेकिन इसलिए कोई उसे लेकर के ज़्यादा चिंतित नहीं होता। लेकिन जब अचानक से बनते हुए काम बिगड़ने लगते हैं, एक बार बुरा समय आ धमकता है, दस्तक दे देता है और घर में कलह क्लेश बढ़ने लग जाते हैं, नौकरी में हालात बदतर हो जाते हैं, आर्थिक स्थिति कमजोर होने लगती है, निजी जीवन में भी खलबली मच जाती है, तो इसके समाधान की तरफ हम दौड़ना चाहते हैं। तो क्यों ना ये स्थिति अपने जीवन में आने ही ना दी जाए, उसके आने के पहले ही हम जो है उसका कोई उपाय कर लें, तो उससे आपको बहुत अच्छा फायदा मिल सकता है।
लेकिन क्या ये अच्छा नहीं है कि हम पहले से ही कुछ उपाय कर लें या करते जाएं ताकि समस्या आए भी और हमें ज़्यादा परेशान न कर पाए। आने वाला समय अब नया साल है, बस कुछ ही दिनों की बात है और इसके बाद हम 2017 में पहुंच जाएंगे। हर नए साल के साथ हम कुछ नई उम्मीदों को भी कायम कर लेते हैं। इसी तरीके से नए साल से भी हमने कुछ उम्मीदें, कुछ आशं-, आशाएं जोड़ ली हैं। जिन लोगों का साल 2016 किसी भी वजह से सही नहीं बीता है, वे इसी उम्मीद में बैठे हैं कि नया साल उनके लिए बहुत सारी खुशियां लेकर के आएगा, उनके सारे गम मिट जाएंगे और जिन खुशियों की उन्हें तलाश है वो उन्हें 2017 में प्राप्त होंगी। वहीं जिन लोगों का ये साल अच्छा बीता है वो आने वाले साल से भी कुछ ऐसी ही आशाएं करते हैं। जरा सी कोशिश और साथ ही साथ विश्वास के जरिए आप अपनी समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि कोशिश तो ठीक है, विश्वास किस लिए? तो आपको बता देना चाहता हूं कि हम जो आपके लिए आज उपाय बताने जा रहे हैं वो ज्योतिष पर आधारित हैं। ज्योतिष को बहुत सारे लोग मनगढ़ंत मानते हैं, इसलिए पहले से उस पर विश्वास करना आवश्यक है। ये उपाय पूर्ण रूप से शास्त्रीय हैं और आपकी राशि पर आधारित हैं। आप विश्वास करिए, इन उपायों के जरिए आप आने वाले साल में बहुत सारे परेशानियों से खुद को बचा सकते हैं। तो किसी भी प्रकार के अविश्वास की स्थिति नहीं है, क्योंकि ये सारी बातें जो हैं शास्त्रों से ली गई हैं, यानी शास्त्रीय उपाय हैं। आप पूरी तरीके से इन पर विश्वास कर सकते हैं और ये उपाय वैदिक है। तो आइए अब ज्यादा समय नष्ट न करते हुए राशि क्रम को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं कि मेष राशि वाले जातक लोगों को साल 2017 में कैसे उपाय करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि के जातकों की। आपके लिए शनिदेव, हनुमान जी और भगवान शिव की आराधना करना आपके लिए विशेष हितकारी होगा। आने वाले साल में आपको नियमित तौर पर इन देवताओं की उपासना करना चाहिए। मंगलवार, शनिवार के दिन हनुमान जी को गुड़ चने का भोग लगा करके हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो आपको लाभ मिलेगा। सूर्य देवता को नियमित रूप से जल चढ़ाना, शनिवार की तिथि में, मंगलवार की तिथि में सुंदरकांड का पाठ करना और गरीबों को भोजन कराना, ये आपके लिए उपाय बहुत ही कारगर होगा। ये सब उपाय आपको आपकी हर प्रकार की समस्याओं से सुरक्षित रखेंगे। वहीं बात वृषभ राशि की। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए साधु सन्यासियों, गरीब बच्चों को भोजन करवाना सर्वोत्तम होगा। शुक्रवार के दिन धार्मिक स्थानों पर खीर बांटें और छोटी कन्याओं को सफेद मिठाई का प्रसाद दें। सुगंधित चीजों, इत्र, सफेद चंदन इत्यादि का प्रयोग आप करें। शुक्रवार के दिन लक्ष्मी चालीसा का पाठ करना आपके लिए सर्वोत्तम है।
इसके बाद मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोग नियमित रूप से गाय को पालक खिलाते रहें और लक्ष्मी चालीसा के पाठ करने के साथ साथ भगवान गणेश की पूजा आराधना भी आपके लिए सर्वोत्तम होगी। गुरुवार के दिन भगवान विष्णु की पूजा आराधना करना, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है और बुधवार के दिन गरीब बच्चों को भोजन भी कराना चाहिए। बेहतर होगा कि आप जितना हो सके पौधे लगाएं और बागवानी करें, यानी अगर अपने घर में पौधे लगा करके उन्हें सींचते रहते हैं, उनकी सेवा करते हैं, तो जैसे जैसे वो पौधे बढ़ते जाएंगे आपकी समस्याएं वैसे वैसे समाप्त हो जाएंगी। अब बारी कर्क राशि की। कर्क राशि वाले जातक लोगों को काली गाय की सेवा करना आपको बहुत अच्छा लाभ पहुंचा सकता है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप, महामृत्युंजय मंत्र का जाप या शिव चालीसा का पाठ करना, हनुमान चालीसा का नियमित रूप से पाठ करना आपको बहुत अच्छा लाभ देगा। शनिवार के दिन तला हुआ खाद्य पदार्थ आप गरीबों में, अपंग लोगों में बांटें तो बहुत अच्छा है। बुधवार के दिन दुर्गा मंदिर में जाकर के प्रसाद चढ़ाना चाहिए और शुक्रवार के दिन गरीब कन्याओं में खीर और सफेद मिठाइयों का वितरण करना आपके लिए सर्वोत्तम रहेगा। इसके बाद बारी सिंह, सिंह राशि की। सिंह राशि वाले जातक लोगों को दिनचर्या को सात्विक करने का प्रयास करें, बेहतर होगा। तामसिक वस्तुओं का सेवन जितना कम हो सके उतना कम करें। नित्य सूर्य देवता की पूजा, भगवान शिव की पूजा और पीपल के वृक्ष पर जल चढ़ाने के साथ साथ माता पिता का सम्मान करना या माता पिता समान व्यक्ति का सम्मान करना आपको बहुत अच्छा लाभ पहुंचाएगा। आदित्य हृदय स्त्रोत का नियमित रूप से पाठ करना आपके लिए शुभ होगा। अब बारी कन्या राशि की। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए देवी दुर्गा की पूजा आराधना करने के साथ साथ गणेश जी के मंदिर में जाकर के लड्डू चढ़ाना और नियमित रूप से भगवान विष्णु की पूजा आराधना करना, विष्णु चालीसा या पुरुष सूक्त इत्यादि का पाठ करना आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। नारायण कवच इत्यादि का भी पाठ आप कर सकते हैं। इसके अलावा गौ माता की सेवा करना, गाय को नियमित रूप से हरा चारा खिलाना आपके लिए अच्छा होगा। किसी गरीब और असहाय बच्चे की पढ़ाई लिखाई में अगर आप मदद करते हैं, उसको स्टेशनरीज यानी पढ़ने लिखने की किताबें, पुस्तकें, शिक्षण सामग्री, अध्ययन सामग्री अगर आप व्यवस्था करा देते हैं, उसके स्कूल की फीस भर देते हैं, स्कूल में एडमिशन करा देते हैं, ड्रेस खरीद के दे देते हैं, कॉपी पेंसिल उपलब्ध कराते हैं, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। तुलसी का पौधा एक अपने घर में स्थापित करके नियमित रूप से आपको उनकी पूजा करनी चाहिए। संध्या काल के समय में तुलसी के पौधे पर देसी घी का दीपक जलाएं, आपके सब दुख दूर हो जाएंगे, आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा।
इसके बाद बारी तुला राशि की। तुला राशि वाले जातक लोगों को शुक्रवार के दिन कुमारी कन्याओं को खीर का प्रसाद बांटना चाहिए। अगर संभव हो जाए तो गरीब लोगों की सहायता करें। शनिवार के दिन काली वस्तु जैसे काला कपड़ा, काली दाल आदि का दान करना चाहिए। भगवान शिव और भगवान भैरव की नियमित पूजा करने से आपको फायदा मिलेगा। और पशु पक्षियों के लिए सतंजा यानी सप्तधान्य यानी सात प्रकार के अनाज आपको डालना चाहिए, यह आपके लिए कल्याणकारी है। इसके बाद बारी वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए हनुमान जी और भगवान शिव की नियमित रूप से पूजा करनी चाहिए। शनिवार के दिन सुंदरकांड का पाठ अनिवार्य है। इसके अलावा मंगलवार और शनिवार को गरीब लोगों को भोजन आप कराएं। नियमित तौर पर गाय को भोजन करवाते हैं, अपने हाथ से चारा देते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। शुक्रवार के दिन लक्ष्मी आराधना करना, खासतौर पर श्री सूक्त या कनकधारा स्तोत्र का पाठ करना आपके लिए सर्वोत्तम होगा। इसके बाद बारी धनु राशि की। धनु राशि वाले जातक लोगों के लिए नियमित रूप से भगवान विष्णु की पूजा पाठ करना आपको बहुत अच्छा फायदा पहुंचाएगा। गुरुवार के दिन गरीब बच्चों में मिठाइयां वितरण करना, ब्राह्मणों की सेवा करना, साधु संतों की सेवा करना, उनके निमित्त कुछ दान पुण्य करते रहना आपके लिए सर्वोत्तम होगा। रोज प्रातःकाल सूर्य देवता को जल चढ़ाएं और नहाने के बाद यानी स्नान के उपरांत मस्तक पर पीला चंदन अवश्य धारण करें। पीली चीजें जैसे हल्दी, पीले वस्त्रों, वस्त्र इत्यादि का प्रयोग आप अपने जीवन में बढ़ा दें। इसके बाद बारी आती है मकर राशि की। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए रविवार के दिन भैरव भगवान का दर्शन करना और भैरवाष्टकम का नियमित रूप से पाठ करना आपके लिए सर्वोत्तम होगा। जब आप भैरव भगवान का रविवार को दर्शन करें तो उन्हें भोग अवश्य लगाएं यानी प्रसाद जरूर चढ़ाएं। इसके अलावा शनिदेव की नियमित तौर पर आराधना करना, गरीब लोगों को रोजाना भोजन करवाना और अपने चरित्र में ईमानदारी रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा। हर कीमत पर छल कपट और बेईमानी से आपको दूर रहना चाहिए। इसके बाद बारी कुंभ राशि की। कुंभ राशि वाले जातक लोगों को नियमित रूप से शनिदेव की पूजा करनी चाहिए और साधु सन्यासियों को भोजन करवाना चाहिए। रविवार के दिन भैरव भगवान का पूजा दर्शन करना, उनको भोग लगाना, आशीर्वाद लेना आपके लिए श्रेयस्कर होगा। काली उड़द, काले चने और काली मिर्च का खाने में अधिक से अधिक प्रयोग करें और गरीबों, असहायों की, रोगियों की आप सहायता करें, सेवा करें तो आपका कल्याण निश्चित हो जाएगा। इसके बाद अंतिम राशि मीन राशि।
मीन राशि वाले जातक लोगों को भगवान विष्णु की पूजा करना, मां लक्ष्मी की सेवा करना और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना आपके लिए सर्वोत्तम होगा। गुरुवार के दिन पीली मिठाई का प्रसाद आपको जरूर बांटना चाहिए। सूर्य देवता को नियमित रूप से आप जल चढ़ाएं और माथे पर पीले चंदन का तिलक आप नियमित रूप से लगाएं। बेहतर होगा कि नहाने के पानी में हल्दी चूर्ण डाल करके यानी हल्दी का पाउडर मिला करके अगर आप स्नान करते हैं तो आपके ग्रह दोष भी दूर रहेंगे, आपको बहुत अच्छा फायदा मिलता रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि ये जो छोटे-छोटे से टिप्स हैं ये आपके लिए आपकी राशि अनुसार बहुत ही चमत्कारी सिद्ध होंगे और आने वाले वर्ष 2017 को बहुत ही पॉजिटिव और उम्मीदों से भरा, उपलब्धियों से भरा साल आपके लिए बनाएंगे। मित्रों, आपसे मेरी ये प्रार्थना, ये आग्रह है कि आप जब भी मेरा कोई वीडियो देखते हैं तो उन्हें लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।
जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, career की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम आचार्य पंडित श्री वैभवनाथ शर्मा जी। काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और वास्तुशास्त्री आचार्य पंडित श्री वैभवनाथ शर्मा जी के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें nine eight one eight three double zero one four six, double nine nine zero seven two four one three one या फिर ईमेल करें sharma.vaibhav@gmail.com पर।